हालो एवरीवन वेलकम बैक तो माई चानल तो आज हम बनाएंगे चॉकलिट सेंविच और नुटेला चॉकलिट सेंविच तो चलिए शुरू करते हैं हम बनाना इसके लिए हमें चाहिए होगी ब्रैट चीज क्यू नुटेला और कोई सी भी डाक चॉकलिट हम इसमें यूज कर सकते हैं तो चीज को मैंने क्रश कर लिया है अब हम ब्रैट पे थोड़ा बहुत बटर लगा लेंगे दौनों ब्रैट पे ऐसे ही स्प्रेट कर लेंगे हम अब नुटेला इस्प्रेट कर लेंगे दौनों ब्रैट पे अच्छे से चारू तरफ हम नुटेला को स्प्रेट कर लेंगे ताकि कोई जगे खाली ना राजाए प्रैट की अफर दाक चॉकलेट के कुछ पीसिस हम इस पे डाल देंगे अब चीज एड़ कर लेते हैं करश करीबी अब ब्रैट को इसके उपर रख देंगे और अब हम इसे सेख लेते हैं तवा गरम हो चुका है हमारा इसमें गी डाल दिया है थोड़ा सा गी को अच्छे से स्प्रैट कर लेंगे हम फिर हमारा सैंविच रख देंगे इस पे अब लोग फ्लेम पे सैंविच को अच्छे से पकाएंगे बीच में थोड़ा सा फुल करके भी पकाएंगे हम इसे तो गी लगा देंगे दोनों तरफ घंडीन अच्छे से जाज़ाने हम तो आप देख सकते हैं कि एक साइज से बहुत है अच्छा आप देख सकते हैं कि एक साइज से बहुत हमारा क्रिस्पी हो चुका है तो चलिए अब हम इसे निकाल लेते हैं हमारा से अच्छी से बिल्कुल क्रिस्पी हो गया है हम इसको सैंटर से कट कर लेंगे तो देख सकते हैं आप हमारा चॉकलेट सेंविच बिल्कुल तयार है अब थोड़ा सा हम इसे उपर से डेकोरिट कर लिते हैं इसके लिए मैंने चॉको चिप्स डाल दिए इसके उपर अब थोड़ा सा हम इस पे नुटेला भी स्प्रेट कर देंगे तो यसे उपर से और भी अच्छा टीस्ट आएगा हमारे सेंविच का तो तयार है हमारा चॉकलेट नुटेला सेंविच आपको में रेस्पी कैसी लगी अच्छी लगी तो मेरी चैनल को सब्सक्राइब करना वीडियो को लाइक करना कमेंट करना मिलते है नेक्स वीडियो में ऐसे ही कुछ और एजी रेसिपीस के सब थेंक यू तब तक लिए बाबाई